गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो स्टूडेंट आज मैं क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन एक्सरसाइज 9.1 का फर्स्ट क्वेश्चन है। इसमें हमसे ये पूछा गया है कि भाई आप टर्म को आइडेंटिफाई करो और उनके कोफिशिएंट को राइट करो। तो चलिए हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि आपको सही से समझ में आए। चलिए फिर शुरू करते हैं। तो ये क्वेश्चन नंबर वन है एक्सरसाइज 9.1 का क्लास एट की मैथ से आइडेंटिफाई टर्म्स। यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, एच नहीं होगा। Identify terms their coefficient for each of the following expression. तो बोलते हैं जो यहाँ पर हर एक एक्सप्रेशन दी गई है इन सब का आपको टर्म को आइडेंटिफाई करना है। टर्म को आइडेंटिफाई करने का मतलब होता है कि टर्म को अलग-अलग लिखना है। टर्म को हिंदी में पद कहते हैं, ठीक है। ये जो होता है ये कोफिशिएंट्स और वेरिएबल्स के फैक्टर होते हैं, मल्टीपल होते हैं, प्रोडक्ट होते हैं, ठीक है। अब टर्म को पहचानने का तरीका, टर्म को पहचानने का तरीका है कि आप प्लस साइन देखो या माइनस साइन देखो। जैसे यहाँ पर माइनस साइन है तो ये एक टर्म हो गया और ये एक टर्म हो गया। अब यहाँ पे प्लस साइन है तो एक टर्म ये हो गया और एक टर्म ये हो गया। यहाँ पे माइनस साइन है तो एक टर्म ये भी हो गया। यानी कि आप टर्म को आस-, आसानी से प्लस या माइनस से अलग-अलग कर सकते हो, ठीक है। जनरली जो टर्म होता है वो मल्टीपल होता है फैक्टर्स का, नंबर्स का, ठीक है। तो यहाँ पर हमें करना क्या होगा कि यहाँ पर हमें ऐसे, अ, ब्लॉक बनानी होगी। एक तरफ हम राइट करेंगे क्वेश्चन नंबर और एक तरफ हम राइट करेंगे टर्म्स, ठीक है, और एक तरफ हम राइट करेंगे कोफिशिएंट, ठीक है। तो यहाँ पर हम पहला क्वेश्चन लेते हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन ये वाला है। अब आपको एक चीज ध्यान रखना है, ठीक है, कि जैसे जब आप टर्म को राइट करोगे तो वहां पर साइन आएगी, ठीक है, क्या आएगी, टाइम साइन आएगा। तो देखो जिनका प्लस साइन होता है वो आप ना लिखो कोई भी फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि प्लस आगे लिखने की जरूरत नहीं होती है। लेकिन जिनका माइनस साइन है उनको माइनस साइन के साथ ही लिखना, ठीक है। तो अभी यहाँ पर हम देखेंगे तो five x Y Z square ये पहला टर्म है, तो यहाँ पर साइन लिखने की जरूरत नहीं है। Five x square Y, sorry यहाँ पर एक्स स्क्वायर नहीं है, five x Y Z square. तो यहाँ पर पॉजिटिव साइन था तो पॉजिटिव साइन है वो लिखा नहीं जाता है, लेकिन जैसे यहाँ पे पहुंचेंगे तो नेगेटिव साइन दिख जाएगा, तो नेगेटिव साइन आपको लिख लेना है थ्री वाई जेड, ठीक है। अब इनका हम कोफिशिएंट भी लिखते चलते हैं। जैसे इस टर्म का कोफिशिएंट ये है फाइव, ठीक है? इस टर्म का जो कोफिशिएंट है वो है माइनस थ्री, यानी कि कोफिशिएंट को भी हम माइनस साइन के साथ लिखेंगे। अब ये हमारा पहला क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अब हम दूसरे क्वेश्चन पे आएँगे। तो दूसरा क्वेश्चन है हमारे पास ये, यहाँ पे देखो कितने टर्म है भाई, यहाँ पर तीन टर्म है, एक दो तीन। अब यहाँ पर वन, ठीक है, क्या आ गया, वन एक टर्म आ गया, फिर दूसरा टर्म है यक्स और फिर तीसरा टर्म है यक्स स्क्वायर। ठीक है, क्या आपको इतना समझ में आया? हाँ। अब देखो वन में क्या है कि कोई भी वेरिएबल नहीं है, तो स्टूडेंट कंफ्यूज हो सकता है, सर इसका कोफिशिएंट क्या आएगा। देखो कोफिशिएंट सबके साथ वन होता है अगर वहां पर कुछ नहीं है तो वन सबके साथ होता है। तो यहाँ पर अगर वन का आपको कोफिशिएंट नहीं पता चल रहा है तो इसका कोफिशिएंट वन होगा, एक्स में कोई भी नंबर नहीं है तो इसका भी कोफिशिएंट वन होगा, एक्स स्क्वायर में कोई भी कोफिशिएंट नहीं है तो इसका भी कोफिशिएंट वन होगा। इसका मतलब जहां पर नंबर ना दिखे तो आपका कोफिशिएंट होगा वन। अब ये तो हो गया हमारा सेकंड क्वेश्चन। अब हम बात करते हैं अपने थर्ड क्वेश्चन की। ठीक है, तो थर्ड क्वेश्चन में भी हमारे पास थ्री टर्म है, four x square y square minus four x square y square z square plus z square. तो हम यहाँ पे सबसे पहले राइट कर लेते हैं अपना पहला term four x square y square. दूसरा टर्म है minus four x square y square z square और तीसरा टर्म है जेड स्क्वायर। ये तीन टर्म है हमारे पास, ठीक है, फोर्थ में। तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो इसमें क्या है, जो कोफिशिएंट नंबर है वो फोर है, ठीक है, जो नंबर है कितना है, फोर है, तो कोफिशिएंट कितना होगा, फोर होगा। यहाँ पर आप देखो तो कोफिशिएंट फोर है लेकिन साइन माइनस है तो माइनस फोर होगा, यानी आपको साइन भी लिखना है। यहाँ पे देखो कोई नंबर दिख रहा है क्या कोफिशिएंट में, नहीं दिख रहा है, तो जब कोई नंबर नहीं दिख रहा है तो कोफिशिएंट वन होगा, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा थर्ड वाला। अब हम फोर्थ में चलते हैं। तो फोर्थ हमारे पास ये है, फोर्थ में जो हमारे पास पहला टर्म है वो है थ्री, जो दूसरा टर्म है वो है माइनस पी क्यू, और जो तीसरा टर्म है वो है प्लस क्यू आर, और जो चौथा टर्म है वो हमारे पास है माइनस rp. ठीक है, इस पे एक दो तीन चार टर्म है, क्योंकि यहाँ से देखो साइन आया है, यहाँ पर साइन आया है, तो जो टर्म होते हैं वो साइन से सेपरेट होते हैं। अब ध्यान से देखो यहाँ पे थ्री में कोई भी नंबर नहीं है, थ्री है और वेरिएबल भी नहीं है, नंबर थ्री है और वेरिएबल नहीं है, तो यही कोफिशिएंट हो जाएगा हमारा कितना, थ्री। पी और क्यू में कोई भी नंबर नहीं है, यानी कि कोफिशिएंट कितना होगा वन, साइन क्या है माइनस का तो माइनस वन। यहाँ पे भी कोई नंबर नहीं है तो कोफिशिएंट होगा वन, साइन क्या है प्लस तो प्लस वन, और प्लस हम लिखते नहीं है। अभी यहाँ पे कोई भी नंबर नहीं है तो कोफिशिएंट हुआ वन, साइन है नेगेटिव का तो नेगेटिव वन, ठीक है।
अब यहाँ तक हो गया। अब यहाँ मेरे पास जगह नहीं है तो मैं साइड में आगे का टेबल कंप्लीट कर लेता हूँ। आपको नीचे ही कंटिन्यू करके लिखना है। तो ये हमारा दूसरा टेबल इधर हो जाएगा, इधर हमारे नंबर हो जाएँगे, इधर हमारा टर्म हो जाएगा और इधर हमारे कोफिशिएंट हो जाएँगे। ठीक है? अब देखो यहाँ पर क्या है कि हमारा जो नंबर है वो है फिफ्थ। कौन सा नंबर है देखो, फोर यहाँ तक हो चुका है, अब हमारा फिफ्थ नंबर है। तो फिफ्थ जो है इसमें थोड़ा सा फ्रैक्शन टाइप है, एक्स अपान टू ये हमारा पहला टर्म है, दूसरा टर्म है हमारा वाई अपान टू, तीसरा टर्म है माइनस एक्स वाई। ठीक है, अब देखो इसमें क्या है कि ये वन और अपान टू, यहाँ पर क्या हो जाएगा कोफिशिएंट, देखो इसके साथ वन होगा और नीचे टू है तो इसका कोफिशिएंट हो जाएगा वन अपान टू। ठीक, इसमें भी वाई अपान टू है तो इसका भी कोफिशिएंट क्या हो जाएगा वन अपान टू। और इसमें देखो कुछ नहीं है तो वन आएगा, साइन माइनस का है तो माइनस आएगा, यानी कि कोफिशिएंट हो जाएगा माइनस वन। अब हम पहुँचते हैं इस टर्म में, सिक्स्थ टर्म में। सिक्स्थ टर्म में हमारे पास थ्री टर्म दिया गया है सिक्स एक्सप्रेशन में। क्या दिया गया है? पहला टर्म 0.3 ए, दूसरा टर्म क्या दिया गया है? Minus zero point six A B, तीसरा टर्म दिया गया है 0.5 बी। ठीक है, ये हमारे पास तीन टर्म है, point three A minus zero point six A B point five B. तो ये तीन टर्म है यहाँ पर। ठीक है, ये इधर अलग हो रहा है माइनस साइन के साथ और ये प्लस साइन के साथ इधर अलग हो रहा है। तो ए का जो नंबर है ये वाला, ये हमारा कोफिशिएंट हो जाएगा 0.3। बी का ए बी एक वेरिएबल है और इसका जो कोफिशिएंट है वो है 0.6, लेकिन साइन माइनस में है तो माइनस लिखेंगे। देखो ऐसा नहीं है कि इसका साइन प्लस है तो प्लस लिखने की जरूरत नहीं, प्लस आपको लिखने की जरूरत है, लेकिन आपको ये चीज़ पता है कि अगर किसी भी नंबर के साथ प्लस साइन नहीं लिखा है तो प्लस साइन होता है, माइनस नहीं लिखा है प्लस नहीं लिखा है तो प्लस साइन होता है। अब यहाँ पे देखो 0.5 कोफिशिएंट हो जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हुआ स्टूडेंट्स। उम्मीद करता हूं कि इस video में आप लोग कुछ समझ पाए होंगे। video को पॉज करके क्वेश्चंस को राइट डाउन कर लीजिए। तो मैं आशा करता हूं आप लोगों ने इस क्वेश्चन को राइट डाउन कर लिया होगा। अगर ये video आप लोगों को पसंद आया है तो video को लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें, दोस्तों को भी शेयर करें। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।